नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे electricity से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा। solar energy में india का सबसे बड़ा प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, nuclear energy में, wind energy में india सबसे ज़्यादा जो इंस्टॉल्ड पावर कैपेसिटी है सबसे ज़्यादा किसकी, बहुत सारे पाई चार्ट मैंने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं, बहुत सारा डेटा है। और इवन मैंने यहाँ पे इतना ज़्यादा ये जितनी भी रिपोर्ट है एनर्जी की वो सब कुछ यहाँ पे करके लाया हूँ। हिंदी इंग्लिश दोनों में है ये डेटा, ठीक है। ज़्यादातर तो मैप बेस्ड ही है, तो हिंदी इंग्लिश का कोई वही नहीं है इसमें, ठीक है। इसमें देखिए अगर आप देखें तो इसमें दो तीन रिपोर्ट हैं जिनको मैंने यहाँ समराइज किया है। जैसे एक पहली ये रिपोर्ट है growth of electricity from 1947 to 2018, plus PIB का डेटा है, प्लस ये हमारा ऑल india इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, लेटेस्ट है, ये अगस्त के अभी 31 अगस्त का डेटा है ये, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। इसमें कर लेते हैं स्टार्ट। पहले सबसे पहले तो देखिए ये है, इसमें बताया गया है कि एक समरी दी गई है इसमें कि india की अगर आप देखेंगे जो टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी थी वो कितनी थी, तेरह सौ बासठ मेगावाट थी, जो कि अब बढ़ के हो गई है 399 गीगावाट। अच्छा, इसमें दो टर्म यहाँ पे यूज हुए हैं, एक हुआ है यूटिलिटी और एक है आपका नॉन यूटिलिटी। यूटिलिटी का मतलब यही है कि जो आप जनरली जो मतलब नॉर्मल जो आप प्रोड्यूस करते हैं electricity लोगों के कंजम्पशन के लिए। एक होता है कैप्टिव पावर प्लांट, कैप्टिव का मतलब होता है जो सेल्फ कंजम्पशन के लिए है, ठीक है। तो ये है हिसाब किताब। और अगर आप देखेंगे तो टोटल जो पर कैपिटा electricity कंजम्पशन थी 1947 में 16.3 यूनिट थी, अब हो गई है ग्यारह सौ उनचास यूनिट। तो ये बहुत सारी चीजें फिर बताया गया है इसमें कि जो ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस थे उनको कम कर दिया गया है, बहुत सारे कदम उठाए गए हैं, उदय स्कीम से बड़ा फायदा हुआ है। इस समय अगर आप देखेंगे तो india के 6 लाख से ज़्यादा विलेजेस जो है इलेक्ट्रीफाई हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा यहाँ पे चीज़ें बताई गई हैं। अब देखिए solar energy का production बहुत ही ज़्यादा बढ़ा है, तो ये सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। कुछ और पॉइंट यहाँ पे दे, देख लेते हैं, इंग्लिश में है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदी में आपको बता दे रहा हूँ। इस समय जो india की इंस्टॉल्ड ये कैपेसिटी है 344 गीगावाट है, 31 अगस्त लेटेस्ट डेटा है बिल्कुल ये। रिन्यूएबल जो यहाँ पे एनर्जी है वो 33% है टोटल इंस्टॉल्ड की। रिन्यूएबल का मतलब होता है अक्षय ऊर्जा सोर्सेज, अक्षय ऊर्जा स्रोत, ठीक है। ग्रॉस electricity production कितना हुआ ये टोटल मिला के 1303 टेरावाट आवर हुआ है 2017-18 में। और जो इलेक्ट्रिक टोटल electricity जनरेशन हुआ है टोटल मिला के यूटिलिटी और नॉन यूटिलिटी का, यूटिलिटी का कितना है 1303 है और टोटल कितना है ये 1485 है। एक कैप्टिव वाला जो आएगा मतलब टर्म कैप्टिव का मतलब होता है सेल्फ कंजम्पशन के लिए, जो कुछ इंडस्ट्रियल यूनिट अपने खुद के लिए जो लगाते हैं। ग्रॉस electricity कंजम्पशन कितना था ग्यारह सौ उनचास किलो वाट आवर पर कैपिटा है ये। ये जरूर याद कुछ रखिएगा याद। ये लेटेस्ट एकदम करंट अफेयर है कि india जो है इस समय वर्ल्ड का तीसरा सबसे बड़ा एनर्जी का प्रोड्यूसर बन गया है, उत्पादक बन गया है, और तीसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है, सबसे बड़ा ये खपत वाला भी बन गया है, उत्पादक भी बन गया है भारत। ये दोनों चीज़ याद रखिएगा, latest current अफेयर है। इलेक्ट्रिक अगर आप एनर्जी देखेंगे तो एग्रीकल्चर में ये हाईएस्ट थी जो और भी दूसरे कंट्रीज थे, हालाँकि जो कंजम्पशन है उसका पैटर्न अलग है, इंडस्ट्रियल हाईएस्ट है, सब कुछ देखेंगे यूपीएससी तक का लेवल का सब कुछ है यहाँ पे। अब देखिए ये सबसे पहले ग्राफ से बात करते हैं। ऑल इंडिया इंस्टॉल कैपेसिटी कितनी है इंडिया की इस समय अगर आप देखेंगे तो 344 है आपकी गीगावाट, ठीक है, ये है आपका टोटल कंजम्पशन। इसमें से सबसे ज़्यादा है कोल की 57%, फिर है ये गैस की 7%, डीजल की है करीबन 0.24%, न्यूक्लियर की है 1.97% और ये renewable energy रिसोर्सेज हैं आपके। ये इस समय 71 है, वैसे 71 गीगावाट है, ये डेटा अपडेटेड है थोड़ा सा, ये एक्चुअली इसके बाद का ये 31 मार्च का है और 31 अगस्त की एक और रिपोर्ट है, दोनों को मिला के बनाया है। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो है वो टोटल मिला के 13% है, 13.17%। अच्छा एक बात यहाँ पे बताने वाली, thermal energy जो होती है, थर्मल में होता है कोल और ऑयल और गैस, सॉरी कोल और डीजल और गैस, ठीक है। nuclear energy अलग हिसाब किताब है। renewable energy में होते हैं स्मॉल हाइड्रो पावर प्लांट जो 25 मेगावाट से कम के होते हैं, जो लार्ज वाले होते हैं हाइड्रो पावर प्लांट वो यहाँ पे होते हैं हाइड्रो में। तो इंडिया में काउंटिंग अलग अलग होती है, जो स्मॉल वाली की होती है रिन्यूएबल में होती है, और इसके लिए एक अलग मिनिस्ट्री बनी हुई है, ministry of new and renewable resources, ठीक है, और इसके लिए अलग है ये, ठीक है, हिसाब किताब अलग है दोनों का। ये देखिए दूसरा चार्ट भी यहाँ से बना है। सबसे ज़्यादा अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो कोल है, फिर लार्ज हाइड्रो है, फिर ये स्मॉल हाइड्रो करीबन 1.3% है, विंड पावर है जो टोटल मिला के 34 गीगावाट है, सोलर पावर है इस समय 23-24 गीगावाट है करीबन, biomass है करीबन 8 गीगावाट, न्यूक्लियर जो एनर्जी है वो 6.7 गीगावाट है, गैस है करीबन 24 गीगावाट, डीजल है बहुत कम 0.2%, ठीक है। ये टोटल कितनी एनर्जी जनरेशन हुई है ये वो बताया गया है। वो तो था install capacity, total energy generation कितना हुआ है, ये करीबन 1.3 मिलियन गीगावाट हुआ है ये। इसमें सबसे ज़्यादा ऑब्वियस सी बात है कोल से ही होगा, कोल हो गया सबसे ज़्यादा, ठीक है। सेकेंड नंबर पे हाइड्रो हो गया, और यहाँ पे थर्ड नंबर पे हो गया renewable energy सोर्सेस, और फोर्थ नंबर पे हो गया न्यूक्लियर, फिर आपका हो गया ये फिफ्थ, सॉरी फोर्थ नंबर पे गैस हो गया, फिर आपका ये न्यूक्लियर हो गया, फिर डीजल हो गया। यही सब चीज़ें यहाँ पे दूसरे वाले ग्राफ में बनी हुई हैं। ये एनर्जी जनरेटेड है। अब देखिए टोटल एनर्जी कंजम्पशन कौन से सेक्टर में सबसे ज़्यादा होता है, ये क्वेश्चन आया हुआ है यूपीएससी में, इवन यूपी पीसीएस में भी आ सकता है कि अगर इंडिया में पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा electricity कंज्यूम कौन सा सेक्टर करता है, तो वो करता है इंडस्ट्रियल, करीबन 41% आप देख रहे हैं यहाँ पे इंडस्ट्रियल करता है। तो नंबर वन पे इंडस्ट्रियल है, नंबर टू पे डोमेस्टिक है, देख रहे हैं ये 24%, नंबर थ्री पे एग्रीकल्चर है करीबन 18%, और ये अगर आप पूरे बाकी देशों के कंपैरिजन में देखेंगे तो हमारा एग्रीकल्चर में कंजम्पशन काफ़ी ज़्यादा है, तो नंबर थ्री पे है एग्रीकल्चर ओवरऑल अगर आप इंडिया की electricity का कंजम्पशन की बात करेंगे। नंबर वन पे इंडस्ट्रियल है, नंबर टू पे डोमेस्टिक, फिर नंबर थ्री पे कॉमर्शियल है। ये तीन जरूर याद रखिएगा। नंबर फोर पे है कॉमर्शियल फिर, ठीक है। तो ये चार चीज़ें हैं, याद रखिएगा। अब देखिए ये है कैप्टिव पावर की। कैप्टिव पावर का मतलब होता है जो सेल्फ जनरेशन के लिए करते हैं, एक मेगावाट और उससे ऊपर के अगर बनाते हैं तो ये दो चार्ट हैं यहाँ पे। ये है कि कितनी इंस्टॉल कैपेसिटी है, करीबन फिफ्टी फोर थाउजेंड मेगावाट है ये, और ये आपकी कितनी है, मतलब करीबन फिफ्टी फोर गीगावाट है। और तो थ्री फोर्टी फोर हमारी हो गई यूटिलिटी वाली और फिफ्टी फोर हो गई कैप्टिव वाली। ऑल india की जनरेशन ये कितनी है इनकी, ये है कितनी जनरेट हुई है, एक, एक लाख तिरासी हज़ार समथिंग है गीगावाट आवर। अब इसमें देखिए एक कॉमन सी बात यह है कि इनका जो इंस्टॉल्ड वाले में स्टीम सबसे ज़्यादा है और जो कंजम जो प्रोड्यूस करते हैं उसमें भी स्टीम सबसे ज़्यादा है। अगर कभी आ जाए भूले भटके तो ये चीज़ जरूर याद रखिएगा, ऐसे लिख दीजिएगा। और जो सेकंड सोर्स इनका कौन सा है, गैस है। यहाँ भी आप सेकंड देख रहे हैं कि एनर्जी जनरेट भी गैस से ही होती है। अब ये देखिए ये कुछ, ये कुछ बहुत सारे इंपॉर्टेंट ये है कि पर कैपिटा electricity कंजम्पशन कितना होता है। अगर आप देखेंगे तो ये 2014-15 का डेटा दिया हुआ है, india का यहाँ पे दिया हुआ है एक हज़ार पचहत्तर, जबकि ग्यारह सौ उनचास हो चुका है इस समय। टी एन डी लॉसेस कितने हैं india के, इस समय करीबन ये अट्ठारह परसेंट के आसपास हो चुके हैं। ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस मतलब कि जितनी electricity पहुंचनी चाहिए उसमें से बीस परसेंट तो लॉस ही हो जाती है, ये मतलब इसका। ये एक, एक गैप, ये मैप दिया हुआ है, ये आपको इसमें बताया गया कि mode wise percentage of percentage share कितना होता है electricity जनरेशन में बहुत सारी कंट्रीज में। india में क्या हिसाब किताब है, india में आप जानते हैं कोल का जो है सबसे ज़्यादा जनरेशन है, ठीक है, परसेंटेज जो मतलब electricity जनरेशन में सबसे ज़्यादा परसेंट कोल का है, अ, फिर है आपका ये हाइड्रो का है, और फिर आपका है अदर्स का है, फिर ये गैस है। तो ये कुछ है, ये डेटा दिया हुआ है। अच्छा, इसमें एक चीज़ ये है इंपॉर्टेंट कि जो सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं उनका जो मेजर वाला कंपोनेंट जरूर याद रखिए। ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होती है कोल से, उनके पास कोल है भी बहुत ज़्यादा। कनाडा में होती है हाइड्रो से। फ्रांस में आप देखेंगे तो 75% से ज़्यादा तो न्यूक्लियर से ही प्रोड्यूस करते हैं वो लोग, जबकि मतलब इतनी खतरनाक है। जापान ने तो एकदम से वहाँ से मुंह ही मोड़ लिया था। जर्मनी में आप देखें तो कोल में सबसे ज़्यादा करते हैं ये। इटली में गैस से सबसे ज़्यादा, जापान में इस समय गैस से सबसे ज़्यादा करते हैं। कोरिया में हो गया आपका कोल, यूके में हो गया आपका गैस, यूनाइटेड स्टेट्स में भी गैस है, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स में न्यूक्लियर का भी बड़ा भारी परसेंट है, इक्कीस परसेंट है। यूनाइटेड सॉरी यूनाइटेड किंगडम में ये, यूनाइटेड स्टेट्स में भी गैस है, और इनका ये जो नहीं सॉरी यूनाइटेड स्टेट्स में तो है कोल, यूनाइटेड स्टेट्स में कोल है, यूनाइटेड किंगडम में है गैस। साउथ अफ्रीका में कोल है, ब्राज़ील में है आपका हाइड्रो। ब्राज़ील में देख रहे हैं आप करीबन इकसठ परसेंट जो है हाइड्रो से होती है, और साउथ अफ्रीका में 93% जो है ये आपकी कोल से हो रही है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चाइना में सबसे ज़्यादा कोल है, india में भी कोल है, रशिया में गैस है, यूरोपियन यूनियन में न्यूक्लियर है, ठीक है।
ये ऑल india इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। इसका ये मतलब है कि india में इस समय 344 गीगावाट की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। सबसे ज़्यादा देखिए 1 2 3 4 5 जो लिख रखा है मैंने, इसका ये मतलब है सबसे ज़्यादा वेस्टर्न रीजन प्रोड्यूस करता है करीबन 111 गीगावाट। नंबर 2 पे साउदर्न रीजन है 103 गीगावाट। नंबर 3 पे नॉर्दर्न रीजन है बानवे गीगावाट। नंबर 4 पे ईस्टर्न रीजन है 33 गीगावाट। सब कुछ मैं बता रहा हूँ स्टेट वाइज, कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। बहुत देर मैंने इसको एक्सेल एक्सेल बना के ये डेटा किया, करीबन 5-6 घंटे लगे हैं इसमें। नॉर्थ ईस्ट रीजन में आप देखेंगे तो 4 गीगावाट है, आइसलैंड में कुछ है ही नहीं। ये है टोटल मिला के। और टोटल मिला के अगर सबसे ज़्यादा ये बात करें तो देखिए थर्मल में क्या क्या आता है, थर्मल में कोल आता है, गैस आता है, डीजल आता है, इन तीनों को मिला के थर्मल बनता है। इन सबका अभी हम लोग टॉप स्टेट देखेंगे, टेंशन की बात नहीं है। सभी सोर्सेज में बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी वो भी कोल में है, जनरेट भी यहीं से होती है। न्यूक्लियर की 6780 गीगावाट है, सॉरी मेगावाट है। हाइड्रो की है इस समय 45 गीगावाट, ठीक है। ये renewable energy sources हैं। renewable energy में आपका wind energy आता है, solar energy आता है, बायो एनर्जी आता है, waste to energy आता है, ये और स्मॉल हाइड्रो पावर आता है। ये चार चीज़ें आती हैं, ये जरूर याद रखिएगा। ये renewable energy मतलब अच्छे ऊर्जा स्रोत होते हैं। इसमें क्या क्या आता है देखिए, स्मॉल हाइड्रो प्रो, जो प्रोजेक्ट होते हैं 25 मेगावाट से कम, 25 मेगावाट से जो जो ज़्यादा है वो hydroelectric में आते हैं। ये biomass पावर हो गया, अर्बन और इंडस्ट्रियल वेस्ट पावर हो गया, renewable energy sources हो गया। ये आ, इस समय देखिए जो टोटल मिला के ये हमारी renewable energy कितनी है, 71 गीगावाट है। इसमें सबसे बड़ा कंपोनेंट है विंड का, करीबन 34 गीगावाट का। नंबर 2 पे है solar energy का, करीबन 23 गीगावाट का। और फिर ये है bio पावर आपका, ये कितना है करीबन एट पॉइंट सेवन गीगावाट इधर है। और टोटल मिला के waste to energy one एक सौ अड़तीस मेगावाट इधर है। स्मॉल हाइड्रो पावर का है यहाँ पे 4.5 गीगावाट यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। तो ये है renewable energy. यही डेटा आप ministry of new and renewable energy से देख सकते हैं। सबसे बड़ा जो कंपोनेंट है, मतलब renewable energy में सबसे बड़ा कंपोनेंट है विंड का, नंबर 2 पे है आपका सोलर का, और नंबर 3 पे आपका बायो का है। ये जरूर याद रखिएगा। बायो का आप देख सकते हैं, ये biomass में बगीज है ये, और नॉन बगीज वाला है टोटल मिला के। और फिर waste to power है, और फिर सबसे जो बाद में है आपका वो वाला है स्मॉल हाइड्रो वाला, सॉरी स्मॉल हाइड्रो वाला मतलब चौथे नंबर पे 4.5 गीगावाट का है। बस इतना ही याद रखना है। ये टोटल आपका अगर आप देखेंगे तो गवर्नमेंट ऑफ india ने 175 गीगावाट का बनाने का टारगेट लिया है 2022 तक। 175 में से 100 बनाएंगे सोलर से, 60 बनाएंगे विंड से, 10 बनाएंगे biomass से, 5 बनाएंगे स्मॉल हाइड्रो पावर से। तो उसमें कहाँ कहाँ कितना कितना ये सब चीज़ें बताई गई हैं, वैसे इतनी ज़रूरी नहीं है ये। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें अचीव भी कर ली गई हैं। और thermal energy में मैंने आपको बता दिया सबसे ज़्यादा वेस्टर्न जो है वो रीजन प्रोड्यूस करता है, फिर नॉर्दर्न, फिर साउदर्न, फिर ईस्टर्न, फिर नॉर्थ ईस्ट, फिर आइलैंड, ठीक है। अब ये देखिए, ये मैंने टोटल बनाया हुआ है यहाँ पे कि क्या कौन से रीजन में क्या क्या आता है, ठीक है। वैसे ये आप देख सकते हैं, यहाँ भी रिपोर्ट देख सकते हैं, मैंने आपको ये दिखाई ये वाली रिपोर्ट जो है ये। तो वेस्टर्न में अगर आप देखें, नॉर्दर्न में क्या क्या आता है, नॉर्दर्न में दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, ये सब आते हैं। ये सब की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से, मैंने जो मेन चीज़ें यहाँ पे कर ली है, ठीक है।
तो ये है टोटल मिला के हिसाब किताब। ये नॉर्दर्न में ये ये मेन स्टेट हो गए आपके, और वेस्टर्न में ये ये मेन स्टेट हो गए, साउदर्न में ये ये मेन स्टेट हो गए, ईस्टर्न में ये ये मेन स्टेट हो गए। मेन जो कंजम्पशन होता है वो वेस्टर्न से होता है नंबर वन पे, और नंबर टू पे नॉर्दर्न से, सॉरी नंबर टू पे होता है आपका ये साउदर्न से, और नंबर थ्री पे नॉर्दर्न है। बस यही तीन है, ईस्टर्न से कुछ नहीं खास होता है। अब इसमें देखिए ये टोटल मैंने बना रखा है यहाँ पे, टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी में अगर पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा इस किस स्टेट में है, तो ये मैंने अलग से एक्सेल शीट बनाई थी, उसमें पूरा मैंने डेटा लिया है और बिल्कुल अपडेटेड है ये, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो टोटल आपकी इंस्टॉल कैपेसिटी कितनी है, 43 गीगावाट है सब सोर्सेज को मिला के। महाराष्ट्र में नंबर टू पे गुजरात है, नंबर थ्री पे तमिलनाडु है, नंबर फोर पे कर्नाटका है, नंबर फाइव पे हमारा उत्तर प्रदेश है। बाकी पूरी लिस्ट लास्ट तक दी, अगर आपको रटनी है तो रट लीजिएगा। ये मैप है, ये भी बिल्कुल उसी हिसाब से दिया हुआ है, यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, आ, क्या क्या है टोटल मिला के। यहाँ पे ये तब ये सब भी लिखा हुआ है। एक्चुअली मैप क्लियर नहीं हो पाया है, आ, लेकिन इसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि हर स्टेट में कि हाइड्रो कितनी है, थर्मल कितनी है, न्यूक्लियर कितनी है, renewable energy कितना है। ये, ये वाला मैप है, ये एक जो रिपोर्ट आई थी अभी, सी ई ए की रिपोर्ट है, इसमें आप देख सकते हैं पूरा इसमें दिखा हुआ है। कुछ कुछ सेंटर अनलोकेटेड है वो वाला भी दिया हुआ है। तो ये है, मतलब फिर भी इम्पोर्टेंट नहीं है इतना, मैंने यहाँ पे वैसे कर दिया है, आप लोग देख लीजिएगा बाद में। फिर ये थर्मल में अगर पूछा जाएगा, थर्मल में, थर्मल मतलब गैस, ऑयल और डीजल, इन तीनों को मिला के हाईएस्ट कौन सा है, उसमें भी महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र, गुजरात, फिर यूपी नंबर थ्री पे, नंबर फोर पे तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश है नंबर फोर फाइव पे, ठीक है। इसमें लास्ट तक आप देख सकते हैं। कोल में अगर पूछेंगे, कोल की एनर्जी में जो electricity में नंबर वन पे कौन है, वो उसमें भी महाराष्ट्र है, नंबर टू पे यूपी है, नंबर थ्री पे गुजरात है, नंबर फोर पे तमिलनाडु, नंबर फाइव पे छत्तीसगढ़ है। बिल्कुल लेटेस्ट डेटा है, एक्सेल फाइल बना के मैंने किया है ये। फिर गैस में टोटल कौन सा है, गैस में सबसे ज़्यादा होता है गुजरात में production, फिर नंबर टू पे आंध्र प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर दिल्ली, फिर तमिलनाडु। डीजल में नंबर वन पे कौन सा है, डीजल में एक्चुअली चार ही जगह में production होता है, सबसे ज़्यादा production होता है डीजल से तमिलनाडु, फिर केरल, फिर कर्नाटक, फिर आंध्र प्रदेश। फिर न्यूक्लियर में, न्यूक्लियर में अगर आप देखेंगे 6780 मेगावाट है टोटल मिला के, और सबसे ज़्यादा जो nuclear energy का प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो है तमिलनाडु, फिर कर्नाटक है, फिर आपका महाराष्ट्र है, फिर गुजरात है, फिर राजस्थान है, फिर केरला है, फिर यूपी भी है हमारा दो सौ नवासी करके है, एमपी में भी होता है, पंजाब में भी होता है। हाइड्रो में टोटल मिला के कितना है, 45 गीगावाट है टोटल india की कैपेसिटी, और सबसे ज़्यादा जो हाइड्रो का production होता है, hydroelectricity, जो ये जो पन विद्युत होता है जो, वो सबसे ज़्यादा पंजाब में है, फिर नंबर टू पे कर्नाटक में, नंबर थ्री पे यूपी में है, तीन हज़ार समथिंग है ये, और फिर ये मेगावाट में दिया हुआ है, फिर महाराष्ट्र है, फिर एमपी है, ठीक है। ये renewable energy sources में टोटल मिला के, मतलब यहाँ पे स्मॉल हाइड्रो पावर आ गया, और bio power, बायो जो मास हो गया, और आपका wind energy हो गया, और solar energy हो गया, प्लस waste to energy, इन सबको मिला के कौन सा स्टेट नंबर वन पे है, उन सबको मिला के कर्नाटक है नंबर वन पे, फिर तमिलनाडु है, फिर महाराष्ट्र है, फिर गुजरात है, फिर आंध्र प्रदेश है। पांच ये टॉप के स्टेट हैं, याद रखिएगा।
फिर ये wind energy की अगर आप बात करेंगे india में, इस समय अगर आप देखें india में करीबन 34 गीगावाट की wind energy installed capacity है। पूरी दुनिया में ये फोर्थ लार्जेस्ट इंस्टॉल्ड है ये, ये भी आप याद रखिएगा। india की जो पावर है वो पूरी दुनिया में फोर्थ लार्जेस्ट है विंड में। अब बाकी अभी मैं बताऊंगा, पीआईबी में लिखा हुआ है सब कुछ, ठीक है। Wind energy कहाँ कहाँ है? साउथ वेस्ट और नॉर्थ में है। Wind energy में नंबर वन स्टेट कौन सा है? तमिलनाडु, फिर गुजरात, फिर महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटक है। तो नंबर वन तमिलनाडु, ये जरूर याद रखिएगा। तमिलनाडु की जो विंड पावर कैपेसिटी है करीबन 30% है india की। और तमिलनाडु में एक प्लांट है मुप्पान, मुप्पांदल विंड फार्म है, 1500 मेगावाट का है ये प्लांट, और ये जो है आपका लार्जेस्ट विंड पावर प्लांट है india में, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं। इंस्टॉल्ड विंड पावर कैपेसिटी अगर आप पूरी दुनिया की बात करेंगे तो नंबर वन पे चाइना है और india हमारा फोर्थ नंबर पे है, ठीक है। सोलर पावर की बात करेंगे आप तो india में इस समय 23 गीगावाट की है करीबन, और india ने ये अभी करीबन, अ, 2014 में हमारी सिर्फ 2 गीगावाट की थी और हम अभी इस समय 20 पे आ गए। 4-5 सालों में बहुत ही बड़ा जंप मारा है यहाँ पे, ठीक है। india की यूटिलिटी जो सोलर पावर कैपेसिटी है 72% बढ़ी 2017-18 में। मतलब 2017-18 में सबसे ज़्यादा जो एनर्जी का एडिशन हुआ है किसी भी इंस्टॉल का वो सोलर का हुआ है। अ, तो इस समय जो टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी है उसमें से सोलर की टोटल सोलर इंस्टॉलेशन कितना है? 10.4 गीगावाट है। इसमें रूफ टॉप वाले जो हैं वो कितने हैं? रूफ टॉप वाले सोलर प्लांट और ऑफ ग्रिड वाले को मिला के 24.4 गीगावाट हो गया है ये, ठीक है। ये आप याद रखिएगा। सोलर में नंबर वन पे कौन सा स्टेट हो गया इस समय? नंबर वन पे कर्नाटक है, नंबर टू पे है आपका, अ, तेलंगाना, नंबर थ्री पे राजस्थान, नंबर फोर पे आंध्र प्रदेश, नंबर फाइव पे तमिलनाडु। टॉप सोलर प्रोड्यूसर ये पांच लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और ये कैसे कैसे आपका देखिए 2009 में हम सिर्फ 6 गीगावाट पे थे, इस समय 23 गीगावाट पे आ चुके हैं। एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस फॉर्म किया गया था india और फ्रांस ने मिलकर 2015 में जो कॉप हुआ था 21, उसमें जिसका कि जो हेडक्वार्टर है गुड़गांव में, इसके बारे में बता चुका हूँ इसलिए नहीं बताऊंगा। 121 है इसमें देश और इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है। सोलर में अगर आप देखेंगे तो wind energy में india जो फोर्थ नंबर पे है, फिफ्थ नंबर पे है india renewable energy में, सिक्स नंबर पे है india सोलर पावर कैपेसिटी में। तो ये सोलर पावर में india आप देख सकते हैं यहाँ पे india सिक्स नंबर पे है ये, ठीक है। सोलर पावर में सिक्स नंबर पे है india, नंबर वन पे है चाइना, नंबर टू पे यूएस है। वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पार्क कहाँ है आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। न्यूक्लियर पावर में india की जो है फिफ्थ लार्जेस्ट सोर्स है, अगर आप देखें कोल, गैस और electricity, hydroelectric और विंड पावर के बाद india में 22 जो न्यूक्लियर ऑपरेटर हैं, रिएक्टर हैं, वो मतलब ऑपरेटेड हैं, अ, अ, इस समय ऑपरेशन में हैं, सॉरी। और देखिए india में इस समय 22 न्यूक्लियर रिएक्टर हैं, 7 जगह पे 7 न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं। टोटल मिला के हमारी कैपेसिटी कितनी है? 6780 मेगावाट, यानी कि 6.7 गीगावाट की है। और इसमें नंबर वन पे आप जानते हैं तमिलनाडु, मैंने पहले ही बता दिया था।
कुडनकुलम के जो प्लांट है वो तमिलनाडु में ही है, पावर स्टेशन जो है। तारापुर का है महाराष्ट्र में, तारापुर ये है जो india में सबसे पहले लगाया गया था, 1400 मेगावाट है। फिर राजस्थान में है आपका कायगा जो है वो कर्नाटक में है, गुजरात में काकरापर है, और फिर मद्रास और फिर नरोरा, नरोरा यूपी में है। ये कुछ nuclear energy से रिलेटेड फैक्ट है। nuclear energy फोर्थ लार्जेस्ट है थर्मल, electricity और रिन्यूएबल के बाद। अच्छा, यहाँ पे ये कंफ्यूज मत होना, फिफ्थ लार्जेस्ट किसके बाद है, ये इंडिविजुअल कंपोनेंट ले लिए इसलिए। यहाँ पे फोर्थ लार्जेस्ट है थर्मल, hydroelectric, ये बड़े बड़े कंपोनेंट लिए हैं। इसके लिए एनपीसीआईएल एक है पब्लिक सेक्टर की इंटरप्राइज है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर में आती है, जिसके की चेयरमैन होते हैं हमेशा चेयर ये पीएम, ठीक है। और हेडक्वार्टर एनपीसीआईएल का कहाँ पे है, मुंबई में है। 22 कमर्शियल प्लांट है, न्यूक्लियर पावर रिएक्टर हैं और टोटल इतना है। अनदर 8 और हैं जो ये करीबन लग रहे हैं यहाँ पे। एस के शर्मा इस समय प्रेजेंट सीएमडी हैं। कुडनकुलम की हाईएस्ट कैपेसिटी जनरेशन है ये। तारापुर पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट है india का। ये कुछ यहाँ पे सन लिखे हुए हैं सबके। सबसे पहले तारापुर था, ठीक है, फिर उसके बाद आपका नरोरा आया, नहीं सॉरी, फिर उसके बाद मद्रास आया, फिर नरोरा आया, फिर काकरापर आया, नहीं सॉरी, पहले तारापुर आया, फिर राजस्थान, फिर मद्रास, फिर नरोरा, फिर काकरापर, और फिर ये वाला कैगा और फिर कुडनकुलम। ये सबकी कैपेसिटी लिखी हुई है। ये सबके मैप लोकेशन है। गोरखपुर में एक बन रहा है, एक्चुअली दो टाइप के हैं, एक एक्टिव है और एक वो प्लांट है। तो नरोरा वाला आप जो जानते हैं यूपी में हो गया, राजस्थान में बन रहा है। ये बांसवाड़ा वाला है राजस्थान में, काकरापर गुजरात में, तारापुर महाराष्ट्र में, बार्क वाला जैतापुर जो फ्रांस के सहयोग से बनेगा, कायगा है कर्नाटक में, चेन्नई वाला है, कुडनकुलम है सबसे साउदर्न मोस्ट है, कोवाडा है ये आपका है, चुटका है एमपी में बन रहा है, प्लांट है ये सब। ये देखिए पीआईबी का डेटा है, ये इतने न्यूक्लियर पावर रिएक्टर हैं, ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, कहाँ कहाँ पे जगह लिखी हुई है, इतने रिएक्टर हैं, इनको एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल मिल गया है, फाइनेंशियल सैंक्शन भी हो गया है, इतनों को इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिल गया है कि और आप यहाँ पे रिएक्टर कर सकते हो। इंपॉर्टेंट नहीं है। न्यूक्लियर पावर अगर आप देखेंगे 2016 में सबसे ज़्यादा जो nuclear energy प्रोड्यूस करता है, सॉरी nuclear energy जो प्रोड्यूस करता है वो है यूनाइटेड स्टेट्स। इसमें इंस्टॉल्ड कैपेसिटी में भी हाईएस्ट है ये, करीबन 1 लाख यहाँ पे है ये, और इनका जो है टोटल मिला के जनरे जो जनरेटेड electricity होती है उसमें भी हाईएस्ट है ये। नंबर 2 पे है फ्रांस, नंबर 3 पे है चाइना, ठीक है। और फ्रांस की करीबन आप देखेंगे करीबन 70% 75% से ज़्यादा जो एनर्जी है वो न्यूक्लियर से ही प्रोड्यूस होती है, यूएस की 20%। ये क्वेश्चन भी आता है कई बार कि सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ पे है, सबसे ज़्यादा यूएस में, नंबर 2 पे फ्रांस में, नंबर 3 पे जापान, फिर चाइना, फिर रशिया। ये सब लिखा हुआ है टोटल एनर्जी जो टोटल कितना इन्होंने किया है, ठीक है। इसमें india टॉप 10 में भी नहीं, न्यूक्लियर में यहाँ पे है, न्यूक्लियर रिएक्टर के हिसाब से india टॉप 10 में 1 2 3 4 5 6 7वें नंबर पे है ये। hydroelectric में india 7वें नंबर पे है पूरी दुनिया में, और इस समय india की करीबन 45 गीगावाट है, यानी कि चौवालीस हज़ार समथिंग, साढ़े तेरह समथिंग परसेंट है ये टोटल पावर जनरेशन कैपेसिटी की। एडिशनल स्मॉल हाइड्रो पावर है, मैंने बताया था ये आपको रिन्यूएबल में आता है, ये करीबन 4.5 गीगावाट का है ये टोटल मिला के।
टोटल अगर आप देखेंगे तो india में सबसे पहले hydroelectric पावर प्लांट कहाँ कहाँ, दार्जिलिंग और शिवा समुद्रम में हुए थे अठारह सौ अट्ठानवे और 1902 में। जो hydroelectric पावर यहाँ पे production है ज़्यादातर पब्लिक सेक्टर में ही है। india कुछ यहाँ पे इंपोर्ट करता है भूटान से भी। ये टॉप टेन hydroelectric की लिस्ट है जो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है आपका चाइना, फिर यूएस है, india सातवें नंबर पे है, याद रखिएगा यहाँ पे india में, ठीक है। गीगावाट के हिसाब से चाइना में देख रहे हैं आप 311 गीगावाट है, हमसे छः गुने से भी ज़्यादा, सात गुने से भी ज़्यादा, ठीक है, बहुत ज़्यादा है। तो ये है। अब ये नॉर्दर्न में कौन सा हाईएस्ट है, नॉर्दर्न में नंबर वन पे है ये यूपी और राजस्थान, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। ये आपका कौन सा हो गया, वेस्टर्न में नंबर वन पे महाराष्ट्र गुजरात है, वो मैं ओवरऑल रैंकिंग बता चुका हूँ। साउदर्न में नंबर वन पे तमिलनाडु और फिर कर्नाटक है। ईस्टर्न में तो होती ही नहीं है, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा है, और ये नॉर्थ ईस्ट में है वन, असम और त्रिपुरा। ये पूरी रिपोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट थी। इसके अलावा आपको कुछ चीज़ें और देखनी चाहिए, जैसे पीआईबी में ये एक, एक ये न्यूज़ आई थी, बड़ी अच्छी और बहुत सटीक डेटा दिया हुआ है। देखिए जून की न्यूज़ है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। renewable energy हमारी कितनी हो चुकी है, इकहत्तर गीगावाट से करीबन हो चुकी है। और ग्लोबली india जो है फोर्थ है विंड पावर में, ये डेटा माना जाएगा यही वाला फाइनली। फिफ्थ में है renewable में और सिक्स्थ है सोलर पावर में, ठीक है। solar energy अगर आप देखेंगे, बिल्कुल सही बात है, मैं भी बड़ा आश्चर्यचकित रह गया कि 2014 से लेके 2014 में हम सिर्फ 2.6 गीगावाट पे थे और इस समय 22 पे हैं। तो चार पाँच सालों में कितनी ज़्यादा गुना बढ़ा दी गई है। और वैसे टारगेट तो इसका अभी भी बहुत दूर है, 100 गीगावाट हमने रखा है। wind energy की है अगर आप देखेंगे तो 21 गीगावाट से लेके 34 गीगावाट बना दी गई है, 1.6 टाइम की गई है। तो ये सब कुछ है यहाँ पे टारगेट। और 175 गीगावाट का मैंने बताया था, वो जरूर याद रखिएगा कि कौन कौन से 100 आपका है ये सोलर, 60 है विंड, 10 है आपका ये अभी हमने देखा था, एक बार देख लेते हैं फिर से। ये देखिए 100 हमारा है सोलर का, 60 है विंड का और 10 है आपका biomass का और 5 है स्मॉल हाइड्रो का, ठीक है। तो ये जरूर याद रखिएगा। फिर ये कुछ दो स्कीम थी, एक कुसुम थी आपकी किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, इसमें सोलर पंप लगाने के रिलेटेड थी ये, 10 गीगावाट हमको प्रोड्यूस करनी थी ये, ठीक है। और कई सारे इसमें पंप लगाने थे। तो कुसुम आपकी सोलर से रिलेटेड एक सृष्टि स्कीम आई थी, ये सोलर रूफटॉप से रिलेटेड है, ये जरूर याद रखिएगा। इसके अलावा बहुत सारे और मेजर लिए गए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये सब चीज़ें, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। और एक ये जरूर याद रखिएगा बात कि जो india का लार्जेस्ट सोलर प्लांट है वो कहाँ पे है, ठीक है। इसमें और भी कुछ चीज़ें दी हुई हैं कि बायो प्रोटीन होता है, biomass होता है और बहुत सारी एनर्जियाँ जो हैं वो हैं इसमें, आप इसमें देख लीजिएगा, वैसे इम्पोर्टेंट नहीं है इतना, ठीक है। सिंथेटिक मीथेन और पता नहीं कहाँ कहाँ से बायोफ्यूल में एथेनॉल से एनर्जी बना रहे हैं, बायोडीजल से बना रहे हैं, ये सब ये विकीपीडिया की रिपोर्ट है। वैसे विकीपीडिया में ज़्यादातर डेटा मैंने देखा है, ठीक है ये। आ, ये ऑफ ग्रिड वाला है यहाँ पे हिसाब किताब, ठीक है। तो जितना जो इम्पोर्टेंट वाला था वो मैंने बता दिया है आपको और आप इसमें देख सकते हैं। ये कुछ आ, india के largest wind power production facilities दिए हुए हैं।
और इसमें बहुत सारे प्लांट हैं जो हाइड्रो वाले भी हैं। मुझे अब देखिए यहाँ पे एक और चीज़ है, ऑफशोर विंड पावर प्लांट, ठीक है। तो ऑफशोर विंड पावर प्लांट का जो है हिसाब किताब गुजरात में ये, ये चालू किया गया था 2014 में, तो ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे। अब इसमें आप ये भी देख सकते हैं टोटल इंस्टॉल्ड में सबसे ज़्यादा जो स्टेट का परसेंट है, फिर सेंट्रल की है 25%, प्राइवेट है 45% की। तो काफ़ी सारा इसमें डेटा वैसे दिया हुआ है, आप चाहें तो बाकी देख लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है मुझे। कैप्टिव का मतलब ये होता है सेल्फ कंजम्पशन, ठीक है। प्लस इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं कि कहाँ क्या है, ठीक है, कैसे कैसे ये हुआ है, आ, क्या क्या चीज़ें इसमें की गई हैं मेनली। और प्लस एक जो ये रिपोर्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको चाहें आप तो पढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा डेटा दिया हुआ है इसमें। वैसे जो इंपॉर्टेंट वाला है वो मैंने बता दिया है। Thank you for listening, please do like and share. इसमें जो मैंने क्वेश्चन पूछे थे कुछ एक दो, वो आप बता दीजिएगा। और प्लीज़ लास्ट में एक और क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आप सबसे, बताइए solar energy का टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, आप बिना देखे बताइएगा। nuclear energy का टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, wind energy का टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, थर्मल का कौन सा है, कोल का कौन सा है, गैस का कौन सा है, डीजल का कौन सा है, ये सब कुछ बताइए। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट कहाँ पे है। Thank you for listening. UP PCS की हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, आप उसको चाहें तो ले सकते हैं। कई सारा जितने भी हमारी पीडीएफ्स हैं लास्ट में सब मैं उसमें दे रहा हूँ और बहुत सारी और पीडीएफ दे रहा हूँ, plus total test series plus CSAT की आठ टेस्ट सीरीज कल भेज दी गई हैं, जिन लोगों ने भी पेड लिया होगा उनको मिल गई होंगी। प्लस और भी gs के टेस्ट मैं उनको भेजूंगा और प्लस और भी काफ़ी सारी चीज़ें, टोटल करंट अफेयर और प्लस मेन जो समरी पीडीएफ है सब भेजी जाएंगी।